Hi guys, welcome to be banker. स्वागत है आपका आज के क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त सी वीडियो। सो आज मेरे पास है ढेर सारे कलेक्शन स्मॉल सेंटेंसेस का, यानी कि छोटे छोटे वाक्यों का, जिनको आप याद करके, जिनका इस्तेमाल आप अपने डेली लाइफ में करेंगे, क्योंकि ये डेली लाइफ सेंटेंसेस ही हैं, करेंगे तो आपकी अंग्रेजी जो है वो बहुत ज़्यादा टॉप क्लास होने वाली है, आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट अपलोड मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें follow Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, Helo, सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर। और हमसे सीधे सीधे व्हाट्सएप पे जुड़ने के लिए आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स और हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, और इन वीडियोज़ को और इनके जैसी और ढेर सारी वीडियोज़ को डायरेक्टली अपने मोबाइल पर पाने के लिए। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला सेंटेंस है प्लीज फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दें। प्लीज फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दें, या कृपया मुझे माफ कर दें। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। You must forgive me, आपको अवश्य मुझे माफ कर देना चाहिए। You must forgive me, आपको अवश्य मुझे माफ कर देना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। What all can I eat, मैं क्या कुछ खा सकता हूँ। यानी कि जब आपके पास ढेर सारे खाना हो, आपको आपके आंखों के सामने ढेर सारा खाना हो, तो आप क्या पूछते हैं कि मतलब मैं क्या कुछ खा सकता हूँ, मतलब what all can I eat, मतलब क्या सारे खा सकता हूँ या इनमें से कुछ खा सकता हूँ। So what all can I eat, मैं क्या कुछ खा सकता हूँ। Can I eat, क्या मैं खा सकता हूँ। Can I eat, क्या मैं खा सकता हूँ। Can we talk, क्या हम बात कर सकते हैं। Can we talk, क्या हम बात कर सकते हैं। टॉक का मतलब होता है बात करना। गेट वेल सून, जल्दी ठीक हो जाओ या जल्द ठीक हो जाओ। गेट वेल सून, जल्दी ठीक हो जाओ। I didn't invite him, मैंने उसे आमंत्रित नहीं किया। I didn't invite him. ऐसा होता है ना, हमारे घर में कुछ फंक्शन है और ऐसा कोई इंसान आ गया जिसको हमने निमंत्रण ही नहीं दिया। हम लोग आप एक दूसरे में परिवार में पूछते रहते हैं कि अरे इसको किसने बुलाया, बट सारे क्या जवाब देते हैं, मैंने नहीं बुलाया। I didn't invite him, मैंने उसे आमंत्रित नहीं किया। I have pampered him, मैंने उसे लाड किया है। पैम्पर का मतलब होता है लाड करना, प्यार करना, पुचकारना, दुलार करना। I have pampered him, मैंने उसे लाड किया है। It was in your destiny, ये आपके भाग्य में था। अब डेस्टिनी का मतलब होता है, डेस्टिनी कह लीजिए, फेट कह लीजिए, लक कह लीजिए, ये सारी बातें एक ही हैं, मतलब होता है भाग्य। It was in your destiny, ये आपके भाग्य में था। It was in your destiny. You are getting me wrong, आप मुझे गलत समझ रही हो या आप मुझे गलत समझ रहे हो। You are getting me wrong, आप मुझे गलत समझ रहे हो।
When did you get married, तुम्हारी शादी कब हुई। When did you get married, तुम्हारी शादी कब हुई। जब बहुत लंबे समय के बाद किसी से हम लोग मिलते हैं अपने दोस्तों से और देखते हैं उनकी शादी हो गई है, वो अपनी वाइफ या अपने हस्बैंड के साथ घूम रहे हैं, तो हम लोग उनसे सबसे पहला सवाल पूछते हैं कि अरे शादी कब हुई। When did you get married. Cap down the pen and put it down, pen का ढक्कन लगाएं और इसे नीचे रखें। कैप डाउन the pen या cap the pen and put it down, pen का ढक्कन लगाएं और इसे नीचे रखें। Thorn will run into your foot, यहाँ पे फुट है, कांटा आपके पैर में चला जाएगा, मतलब कांटा चुभ जाएगा। बेसिकली अगर आप उसको मतलब डेली लैंग्वेज में बोलना चाहते हैं तो कांटा चुभ जाएगा को बोलते हैं thorn will run into your foot. Let me get a clear look, मुझे स्पष्ट रूप से देखने दो। Let me get a clear look, मुझे स्पष्ट रूप से देखने दो। टेक अ क्लोजर लुक, करीब से देखो। टेक अ क्लोजर लुक, करीब से देखो। बट why, लेकिन क्यों। बट why, लेकिन क्यों। How is that, यानी कि ये कैसा है। How is that, यानी कि ये कैसा है। It will take time, इसमें समय लगेगा। It will take time, अगर आपके पास कोई कुछ काम लेके आता है, पूछता है कितने दिनों में हो जाएगा, आप अगर वो काम समय लगने वाला होता है तो क्या बोलते हैं हम लोग, इसमें समय लगेगा, मतलब अब आप क्या बोलेंगे, it will take time. Have patience, धैर्य रखें। Have patience, patience का मतलब होता है धैर्य। Have patience, धैर्य रखें। She has a cold, उसे सर्दी है। She has a cold, she है मतलब यहाँ पे हम लोग किसी फीमेल की बात कर रहे हैं, किसी महिला की बात कर रहे हैं, किसी लड़की की बात कर रहे हैं। She has a cold, उसे सर्दी है। He has a cold, उसे सर्दी है। अब देखिए दोनों हिंदी के सेंटेंसेस दोनों सेम है, लेकिन इंग्लिश के सेंटेंसेस में फर्क आ गया। एक में शी है, एक में ही है। ही का मतलब होता है किसी मेल मेंबर के बारे में बात कर रहे हैं आप, ठीक है, किसी पुरुष के बारे में बात कर रहे हैं। So he has a cold यानी कि उसे सर्दी है। Why are you upset, तुम क्यों परेशान हो। Why are you upset, upset का मतलब परेशान भी होता है कई बार, कई बार दुखी भी होता है, डिपेंडिंग ऑन कि सामने वाला का क्या रिएक्शन है, क्या सिचुएशन है। Why are you upset, तुम दुखी क्यों हो या तुम क्यों परेशान हो। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। Let's play, चलो खेलें। Let's play, चलो खेलें। I am not interested, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। I am not interested, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। इसी को अगर आप चाहें तो सिंपली कह सकते हैं not interested, यानी कि रुचि नहीं है। लाइक अगर आपने कह दिया I am not interested, अगर आप इतना लंबा नहीं बोलना चाहते हैं आप सिंपली कह सकते हैं not interested. किसी ने भी आपको आकर कुछ बोला, अगर आपको उसमें इच्छा नहीं है वो चीज़ करने की, आप सिंपली कह सकते हैं not interested. I don't like, मुझे पसंद नहीं है। I don't like, मुझे पसंद नहीं है। व्हाट्स your worth, आपकी कीमत क्या है। व्हाट्स your worth, आपकी कीमत क्या है। तो ये थोड़ी सी नेगेटिव लाइन है जो नॉर्मली किसी को इंसल्ट करने के लिए बोली जाती है कि आपकी कीमत क्या है या आपके औकात क्या है, इस तरीके की जो लाइन्स है कृपया इनको इस्तेमाल ना करें, लेकिन डेली लाइफ सेंटेंसेस में हम लोग कई बार इनको इस्तेमाल कर लेते हैं। So what's your worth.
She is a student, वह एक छात्रा है। She is a student, again से यहाँ पे शी है मतलब फीमेल की बात हो रही है। She is a student, वह एक छात्रा है। He is a student, वह एक छात्र है, मतलब ही यहाँ पे मतलब किसी लड़के की बात हो रही है। He is a student, वह एक छात्र है। He is a businessman, वह एक व्यापारी है। He is a businessman, वह एक व्यापारी है। कम इन the evening, शाम को आना। Come in the evening, evening का मतलब शाम। कम इन the evening, शाम को आना। कम इन the morning, सुबह आना। मॉर्निंग का मतलब सुबह। कम इन the morning, सुबह आना। Are you in, क्या आप अंदर हैं। Are you in, क्या आप अंदर हैं। Is it possible, क्या यह संभव है। Is it possible, क्या यह संभव है। See if it is possible, अगर ये संभव है तो देखें। मतलब जैसे हम लोग कहीं पे जाते हैं, सीट्स नहीं है, सामने वाला बोला कि नो it's not possible, तो हम लोग क्या बोलते हैं कि अरे देखिए ना अगर पॉसिबल है तो, मतलब see if it is possible. No it is not, नहीं यह नहीं है, मतलब यह अंडरस्टूड है कि ये पॉसिबिलिटी नहीं है, तो यहाँ पे हमने पॉसिबल शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है। नो it is not, क्योंकि ये एक सामने वाला प्रश्न पूछ रहा है, आप जवाब दे रहे हैं। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। Are you in the office, क्या तुम कार्यालय में हो या क्या तुम ऑफिस में हो। Are you in the office. How can you do this, आप यह कैसे कर सकते हैं। How can you do this, आप ये कैसे कर सकते हैं। You are admiring me, आप मेरी प्रशंसा कर रहे हैं। You are admiring me, आप मेरी प्रशंसा कर रहे हैं। Your BP has risen, आपका बीपी बढ़ गया है। बीपी मतलब ब्लड प्रेशर जो होता है ना, बीपी बढ़ जाता है घट जाता है, ब्लड प्रेशर, उसकी बात यहाँ पे हो रही है। तो आप बीपी के जगह पे डायबिटीज़ का यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी को डायबिटीज़ है कि आपका डायबिटीज़ बढ़ गया है, इंसुलिन बढ़ गया है, इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल लिया है BP. Your BP has risen, आपका बीपी बढ़ गया है। He is going to be exposed, वह बेनकाब होने वाला है। He is going to be exposed, exposed का मतलब बेनकाब हो जाना, खुले में आ जाना, बिल्कुल खुल जाना सब कुछ उसके बारे में। He is going to be exposed, वह बेनकाब होने वाला है। I will expose him, मैं उसे बेनकाब करूंगा। I will expose him, मैं उसे बेनकाब करूंगा। He should have gone there, उसे वहां जाना चाहिए था। He should have gone there, उसे वहां जाना चाहिए था। You may go, आप जा सकते हैं। You may go, आप जा सकते हैं। You should have gone there, आपको वहां जाना चाहिए था। You should have gone there, आपको वहां जाना चाहिए था। Don't let anyone come in, किसी को भी अंदर आने मत दो। Don't let anyone come in, anyone का मतलब किसी को भी। Don't let anyone come in, किसी को भी अंदर आने मत दो। Will it be right, क्या ये सही होगा? Will it be right, क्या ये सही होगा? Will it be right to do so, क्या ऐसा करना सही होगा? Will it be right to do so, क्या ऐसा करना सही होगा?
Keep it wherever you like, आप जहां चाहें इसे रखें। Keep it wherever you like, आप जहां चाहें इसे रखें। I am talking to you, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ या मैं तुमसे बात कर रही हूँ। I am talking to you. Male member बोले या फीमेल बोले, दोनों के लिए इंग्लिश की लाइन सेम रहेगी, हिंदी में थोड़ा सा चेंजेस आ जाता है। I am talking to you, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ या मैं तुमसे बात कर रही हूँ। I am talking to you. Lift is not working, lift काम नहीं कर रही है। Lift is not working, lift काम नहीं कर रही है। अब यहाँ पे लिफ्ट के जगह पे आप कार कर सकते हैं, स्कूटी कर सकते हैं, बाइक कर सकते हैं, फ्रिज कर सकते हैं, माइक्रोवेव कर सकते हैं, वॉशिंग मशीन कर सकते हैं एंड what not, सारी चीज़ें कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों के बारे में वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर से ज़रूर देख लें। घर में जो भी हम लोग सामान यूज़ करते हैं उसके नाम क्या होते हैं इंग्लिश में, वो उसकी वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। My voice was choked, मेरी आवाज़ चोक हो चुकी थी। अब चोक्ड का मतलब होता है बैठ जाना, दब जाना, घुट जाना, बेसिकली आवाज़ का, जब आवाज़ ही नहीं निकलती, गला हमारा एकदम बैठ जाता है। So my voice was choked, मेरी आवाज़ चोक हो चुकी थी। I can't control him, मैं उसे नियंत्रित नहीं कर सकता। I can't control him, मैं उसे नियंत्रित नहीं कर सकता। Stop teasing him, उसे चिढ़ाना बंद करो। Stop teasing him, उसे चिढ़ाना बंद करो। You are always lazy, आप हमेशा आलसी होते हैं। You are always lazy, आप हमेशा आलसी होते हैं। What is your goal, आपका लक्ष्य क्या है। What is your goal, आपका लक्ष्य क्या है। I have many friends, मेरे बहुत सारे मित्र हैं। I have many friends, मेरे बहुत सारे मित्र हैं। I have promised her, मैंने उससे वादा किया है। I have promised her, मैंने उससे वादा किया है। अब यहाँ पे देखिए हर है, हर का मतलब किसी लड़की की बात हो रही है, किसी फीमेल की बात हो रही है। अगर यहाँ पे हिम हो जाता तो फिर लड़के की बात होती या किसी मेल मेंबर की बात होती। क्लियर है? You insulted me, आपने मेरा अपमान किया है। You insulted me, आपने मेरा अपमान किया है। I am ashamed to say this, यह कहते हुए मुझे शर्म आती है। I am ashamed to say this, ये कहते हुए मुझे शर्म आती है। You can't eat any more, अब आप और नहीं खा सकते, या आप अब और नहीं खा सकते। You can't eat any more, आप अब और नहीं खा सकते। I can't eat any more, मैं अब और नहीं खा सकता। I can't eat any more, मैं अब और नहीं खा सकता। It will be good for you, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। It will be good for you, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। You got me insulted, तुमने मेरा अपमान करवा दिया या तुमने सबके सामने मेरी बेइज्जती करवा दी। You got me insulted. It will be good for you, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। It will be good for you, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। You are an amazing person, आप एक अनोखे इंसान हो या गजब के इंसान हो, मतलब बहुत मस्त, इसको पॉजिटिव सेंस में हम लोग बोल रहे हैं। You are an amazing person, आप एक अनोखे इंसान हो, आप एक गजब के इंसान हो। What are you doing, तुम क्या कर रहे हो। What are you doing, तुम क्या कर रहे हो। What are you going to do, तुम क्या करने वाले हो। What are you doing मतलब अभी अभी क्या कर रहे हो। What are you going to do मतलब तुम क्या करने वाले हो, मतलब फ्यूचर की बात हो रही है यहाँ पे।
You seems to be very happy, आप बहुत खुश लग रहे हैं। You seems to be very happy, आप बहुत खुश लग रहे हैं। Stop day dreaming, दिन में सपने देखना बंद करो। Stop day dreaming, day dreaming मतलब दिन में सपने देखना। स्टॉप डे ड्रीमिंग, दिन में सपने देखना बंद करो। Don't argue about it, इसके बारे में बहस मत करो। Don't argue about it, इसके बारे में बहस मत करो। Riya and I are going to Goa, Riya और मैं गोवा जा रहे हैं। Riya and I are going to Goa, Riya और मैं गोवा जा रहे हैं। I have nothing to say, मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। I have nothing to say, मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। I am speechless, मैं अवाक हूँ। स्पीचलेस का मतलब, स्पीच का मतलब होता है बोली, तो मेरे पास शब्द नहीं है। जब आपके पास शब्द नहीं होते हैं, कब नहीं होते हैं? जब आप किसी सिचुएशन को देख करके शॉक्ड हो जाते हैं, अवाक हो जाते हैं, तो आपको लगता है क्या ही बोले इस सिचुएशन में। सो I am speechless यानी कि मैं अवाक हूँ या मेरे पास शब्द नहीं है। I have nothing to say in this matter, मुझे इस मामले में कुछ नहीं कहना है। I have nothing to say in this matter, in this matter का मतलब होता है इस मामले में। I have nothing to say in this matter. I need to reach school in 10 minutes, मुझे 10 मिनट में स्कूल पहुंचने की आवश्यकता है। I need to reach school in 10 minutes, मुझे 10 मिनट में स्कूल पहुंचने की आवश्यकता है। काम डाउन, शांत हो जाओ। काम डाउन, शांत हो जाओ। I don't feel like talking, मुझे बात करने का मन नहीं है। I don't feel like talking, मुझे बात करने का मन नहीं है। I don't feel like talking to anyone, मुझे किसी से बात करने का मन नहीं है। I don't feel like talking to anyone, मुझे किसी से बात करने का मन नहीं है। I don't have much knowledge about it, मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। I don't have much knowledge about it, मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। He is a very short tempered person. अब शॉर्ट टेम्पर्ड का मतलब क्या होता है? गुस्सैल, चिड़चिड़ा, हर बात पे किचकिच करने वाला। He is a very short tempered person, वो बहुत ही गुस्सैल व्यक्ति है। He is very short tempered, वो बहुत ही गुस्सैल है, वो बहुत ही गुस्सैल है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। Her parents are very liberal, उसके माता पिता बहुत उदार हैं, मतलब खुले विचारों वाले हैं, खुले सोच वाले हैं। Her parents are very liberal. It's my life, ये मेरी जिंदगी है। It's my life, ये मेरी जिंदगी है। Her predictions are often right, उसकी भविष्यवाणी अक्सर सही हो जाती है। Her predictions are often right, उसकी भविष्यवाणी अक्सर सही हो जाती है। Just relax and enjoy, बस आराम करो और आनंद लो। Just relax and enjoy, बस आराम करो और आनंद लो। I have nothing to talk about, मेरे पास बात करने के लिए कुछ नहीं है। I have nothing to talk about, मेरे पास बात करने के लिए कुछ नहीं है। She will guide you, वह आपका मार्गदर्शन करेगी। She will guide you, वह आपका मार्गदर्शन करेगी। मतलब यहाँ पे समझने वाली बात है, जब आप कहीं पे जाते हैं और आपको कोई बोलता है कि अच्छा मैंने इसको अपॉइंट किया है आपको सब कुछ दिखाने के लिए, आपको गाइड कर देगी। आप किसी आपके ऑफिस में होते हैं ना, तो आपको अगर आप नए गए हैं तो आपको अपॉइंट किया जाता है किसी को कि ये आपको बता देंगे आपको क्या करना है। तो वहाँ पे बात हो रही है she will guide you, मतलब वो आपका मार्गदर्शन करेगी।
Don't misguide her, उसे गुमराह मत करो। मिसगाइड का मतलब होता है, गाइड का मतलब क्या होता है? मार्गदर्शन करना। मिसगाइड का मतलब क्या होता है? गलत मार्गदर्शन करना, यानी कि गुमराह करना। Don't misguide her, उसे गुमराह मत करो। Don't provoke him, उसे उकसाओ मत। Don't provoke him, उसे उकसाओ मत। I didn't mean to offend you, मैं तुम्हें अपमान, मेरा मतलब तुम्हारा अपमान करने का नहीं था। I didn't mean to offend you, मैं तुम्हें अपमान करने का मतलब नहीं था, मतलब मेरा तुम्हारा अपमान करने का मतलब नहीं था। वॉक केयरफुली, सावधानी से चलें। वॉक केयरफुली, सावधानी से चलें। रिमाइंड मी, मुझे याद दिलाना। रिमाइंड मी, मुझे याद दिलाना। बी पोलाइट, विनम्र रहें। बी पोलाइट यानी कि विनम्र रहें। प्लीज don't call me, कृपया मुझे फोन ना करें। प्लीज don't call me, कृपया मुझे फोन ना करें। Why are you hesitating, आप संकोच क्यों कर रहे हैं? Why are you hesitating, hesitating का मतलब होता है संकोच करना। Why are you hesitating, आप संकोच क्यों कर रहे हैं? लर्निंग इंग्लिश is important, अंग्रेजी सीखना जरूरी है। लर्निंग इंग्लिश is important, अंग्रेजी सीखना जरूरी है। I didn't expect her to come, मुझे उसके आने की उम्मीद नहीं थी। I didn't expect her to come, मुझे उसके आने की उम्मीद नहीं थी। I wish I knew swimming, काश मैं तैरना जानता। आप इसके जगह पे कुछ भी डाल सकते हैं। आपको ड्राइविंग आती थी, काश मुझे ड्राइविंग आती, काश मुझे गाड़ी चलाना आता, काश मुझे बाइक चलाना आता, काश मैं उड़ना जानता, काश मुझे खाना बनाना आता। आप कुछ भी डाल सकते हैं। I wish I knew swimming, काश मैं तैरना जानता। I wish I knew cooking, काश मैं खाना बनाना जानता। ठीक है, तो आप इसमें वर्ड में ING डाल करके इसमें यहाँ पे स्विमिंग की जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। I wish I knew swimming, काश मैं तैरना जानता। He is such a dull boy, वह इतना सुस्त लड़का है। He is such a dull boy, वह इतना सुस्त लड़का है। Let her come in, उसे अंदर आने दो। Let her come in, उसे अंदर आने दो। सो ये थी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। और इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं कि क्या है इस कोर्स में, क्या मिलता है, क्या ड्यूरेशन है, कितनी सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स। अगर आपकी ग्रामर की बेसिक्स अच्छी नहीं है तो एडवांस तो अच्छी हो ही नहीं सकती। तो उस ग्रामर को अच्छी करने के लिए ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। तो इस कोर्स की इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। ये है हमारा master course which is basic English grammar for kids. मतलब मास्टर कोर्स मतलब बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव और बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया हुआ कोर्स, एक्सपर्ट्स द्वारा डिज़ाइन किया हुआ कोर्स, जिसमें बच्चों को ग्रामर सिखाने के लिए बच्चों के खेल बनाए गए हैं और बच्चों को ग्रामर सिखाया गया है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। ये है हमारा कॉम्बो कोर्स जो कि है मोस्ट फेमस, जिसकी सीट्स ना के बराबर अवेलेबल होती हैं नॉर्मली बैचेस में। ये है इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग फॉर स्कूल, जो कि है आप किसी भी क्लास में पढ़ रहे हो डजेंट मैटर, आपको इसमें ग्रामर आपकी क्लास की और राइटिंग, राइटिंग से मेरा मतलब है notice writing, letter writing, speech writing, essay writing और जो भी चीज़ आपके क्लास में रिलेटेड है वो सारी चीज़ आपको इसमें कवर कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। आपको सिखाई जाती है लिखना कि लिखना कैसे है।
साथ ही साथ अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट है जिनको bank, SSC, PSC, CTET, CLAT, MBA ऐसे किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इस कोर्स में आपकी पूरी की पूरी सिलेबस कवर कराई जाती है, vocabulary, grammar, RC and everything. आपको बेसिक से लेकर के एडवांस तक ले जाया जाता है। इस कोर्स को करने के बाद ट्रिमेंडसली बच्चों के मार्क्स इंप्रूव हुए हैं इंग्लिश सेक्शन में, कईयों के तो कट ऑफ भी क्लियर हुए हैं। सो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर क्लियरली कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned.